नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, स्त्री समाज का बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा है। इनके बिना संसार की वृद्धि नहीं हो सकती। स्त्री सृष्टि की वह देन है जो जीवन को आगे बढ़ाने में मदद करती है। स्त्री ईश्वर का वह अद्भुत वरदान है जो जीवन देती है, अर्थात स्त्री ही मनुष्य को जीवन देती है। हिंदू धर्मानुसार स्त्री का स्थान बहुत ऊंचा माना जाता है। स्त्री को मां लक्ष्मी का रूप माना गया है। जिस घर में स्त्री नहीं, उस घर में लक्ष्मी नहीं। हिंदू धर्म के अनुसार हमें स्त्री को सम्मान अवश्य देना चाहिए। कहा जाता है कि जिस घर में स्त्री का अनादर किया जाता है, वहां से लक्ष्मी भी चली जाती है। ऐसे लोगों पर कभी भी धन की वर्षा नहीं होती। उनके जीवन में कई प्रकार की कठिनाइयां आती है। इसलिए शास्त्रों में कहा गया है कि स्त्री हर प्रकार के दुखों से निजात दिला सकती है। इसी कारण हमें सदैव ही स्त्री का सम्मान करना चाहिए। दोस्तों, कहा गया है कि कुछ पुरुषों के भाग्य में किसी महिला के आगमन के बाद ही उसकी उन्नति होती है। मां लक्ष्मी के समान गुणों वाली स्त्री अगर घर में प्रवेश करती है तो उस घर में उस स्त्री के साथ सुख और समृद्धि भी प्रवेश करती है और ऐसे घर से दुख, क्लेश और नकारात्मकता निकलकर दूर चली जाती है। लेकिन स्त्री अगर धन में वृद्धि लाती है तो वह इसका उल्टा भी परिणाम दे सकती है। अगर दुर्गुण वाली स्त्री घर में प्रवेश कर जाए तो वो उस घर से खुशियां, सुख, समृद्धि और ऐश्वर्य सब कुछ बर्बाद कर देती है। ऐसे घर में सदा क्लेश और नकारात्मकता वास करती है। इसलिए विवाह करने से पहले स्त्री के गुणों को एवं लक्षणों को देखना अत्यंत आवश्यक है। स्त्रियां कई प्रकार की होती है, जिनका वर्णन आचार्य चाणक्य ने किया है। चाणक्य ने सौभाग्यशाली महिलाओं के अंगों के लक्षणों के बारे में विस्तार से बताया है। अगर किसी स्त्री के शरीर पर ऐसे लक्षण हो तो वह अत्यंत शुभ और भाग्यशाली मानी गई है। चाणक्य की माने तो अच्छी पत्नी वो है जो मन से पवित्र हो और अपने पति से ही प्यार करे, साथ ही पतिव्रता धर्म का पालन करे। चाणक्य की राय में जिस पत्नी को पति से प्यार नहीं, जो अपने पति से झूठ बोलती है और अपने पति की सेवा नहीं करती, वह चरित्रहीन और पराये पुरुषों के साथ संबंध बनाने वाली होती है। चाणक्य के अनुसार स्त्री को सदा मीठी वाणी में बात करना चाहिए, कभी भी अपने पति से झूठ बोलना नहीं चाहिए और धन का लालच कभी करना नहीं चाहिए। तो आइए जान लेते हैं भाग्यशाली स्त्रियों की विशेषताओं के बारे में। पर उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप ऐसी जानकारी वाले वीडियो देख सके। शास्त्रों के अनुसार स्त्री के शरीर के कुछ अंग अगर आकार में बड़े हो तो वह अपने परिवार के लिए भाग्यशाली होती है, या फिर उनके अंगों पर बने कुछ निशान उन्हें भाग्यशाली बनाते हैं। अगर स्त्री के पैरों के नाखून चमकदार एवं गुलाबी रंग के होते हैं तो ऐसी महिलाएं अपने घर में सुख शांति लाती है और पति के साथ ही घर के सदस्यों को भी खुश रखती है। ऐसी स्त्री जीवन में खुशियां लाती है। लेकिन यह भी जान ले, जिस स्त्री के पांव की मध्यम उंगली अपेक्षाकृत बड़ी हो तो वह बहुत ही दुर्भाग्यशाली होती है। ऐसी स्त्री से विवाह करने से पहले एक बार अवश्य सोचना चाहिए। ऐसी स्त्री घर में दरिद्रता, दुख और क्लेश लेकर आती है। अगर किसी स्त्री के बाएं गाल पर तिल होता है तो बहुत ही भाग्यशाली होती है। जिन स्त्रियों के बाएं गाल पर तिल होता है, वे खाने की बहुत ही शौकीन होती है और सभी प्रकार के खाद्य व्यंजनों में रुचि रखती है। ऐसी महिलाएं स्वादिष्ट भोजन बनाने वाली होती है। वे अपने परिवार का अच्छे से ख्याल भी रखती है, खासकर उनके भोजन का विशेष ध्यान रखती है। इसी प्रकार जिन स्त्रियों की नाक लंबी होती है, वह मुसीबत लाने वाली, क्रोधी और परिवार को बर्बाद करने वाली होती है। ये स्त्री धन के खर्च करने की शौकीन होती है और पति का सारा पैसा बर्बाद कर देती है। इसके साथ ही लंबी नाक वाली महिलाएं बहुत ही स्वार्थी स्वभाव की मानी गई है। जिन स्त्रियों की उंगलियां लंबी होती है, वे बहुत ही बुद्धिमान और चतुर स्वभाव की होती है। इनसे परिवार और पति संतुष्ट रहते हैं। यह हर कार्य को सोच समझकर करती है, पढ़ाई लिखाई में रुचि रखती है और फिजूल खर्च बिल्कुल भी नहीं करती। इनकी वजह से घर की सुख शांति बनी रहती है। इनमें धन को दुगना करने की क्षमता होती है। महिलाओं के पैर पूर्ण रूप से विकसित होने चाहिए, साथ ही कोमल और गुलाबी होने चाहिए। ऐसी महिला बहुत ही भाग्यशाली होती है। वे अपने प्रेमी और पति को सदा खुश रखती है। महिलाओं के पैरों में कई राज छुपे होते हैं। ऐसा ही एक राज है महिलाओं के तलों में त्रिकोण का निशान होना। यह महिलाएं चतुर एवं बुद्धिमान होती है, काम को सूझबूझ के साथ अंजाम देती है। ऐसी महिलाओं से शादी करने वाले जीवन में कभी भी निराश नहीं होते, वे सदैव खुश रहते हैं। दोस्तों, जिन महिलाओं की बड़ी बड़ी आंखें होती है, उनके सभी दीवाने होते हैं। ऐसी आंखों वाली स्त्री के जीवन में प्रेम और सुख हमेशा रहता है। इनके जीवन में किसी भी प्रकार की कमी नहीं रहती। इसके साथ ही लंबे बालों वाली महिलाएं भी मां लक्ष्मी का रूप मानी गई है। ठीक उसी प्रकार नाक के आसपास तिल होने वाली स्त्री भाग्यशाली बनती है। ऐसे तिल शुभ और भाग्यशाली होते हैं। इसके साथ ही दोस्तों, यह बात भी ध्यान रहे कि केवल सुंदर दिखने वाली महिलाएं ही भाग्यशाली नहीं होती है। कई बार अत्यंत सुंदर दिखने वाली स्त्री भी पूरे कुल का विनाश कर देती है। इसलिए केवल रूप से नहीं, उसके गुणों को परखने के पश्चात ही स्त्री से विवाह करे। एक उत्तम स्त्री का चुनाव करते समय यह बात ध्यान में रखे कि जिस स्त्री के बड़े भाई हो, जिस स्त्री के माता पिता संस्कारी हो और जो स्त्री अच्छी शिक्षा ग्रहण की हुई हो, ऐसी स्त्री से विवाह करना उचित माना गया है। तो दोस्तों, उम्मीद है यह जानकारी आपके काम आएगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट में जय मां लक्ष्मी अवश्य लिखे, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।